हेलो दोस्तों, आप सभी का Ugipur Classes में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में कक्षा नौ के अर्धवार्षिक परीक्षा गणित विषय के पेपर को हल करने वाले हैं, जो कि आपके अर्धवार्षिक एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आपका अर्धवार्षिक एग्जाम नहीं हुआ है तो आपके अर्धवार्षिक एग्जाम के लिए सेम क्वेश्चन आने वाले हैं। अगर सेम क्वेश्चन नहीं फंसते हैं तो इससे आधारित क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि एकदम रियल पेपर है जो कि आपके कॉलेज में हो रहे हैं। तो देख सकते हैं पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया कि सत्तावन बटे सौ का दशमलव प्रसार क्या होगा। तो आपको ध्यान से जानना, अगर किसी संख्या के नीचे सौ हो, एक हजार हो, दो हजार, एक हजार, कोई भी संख्या जीरो के रूप में हो तो सत्तावन को आपको सत्तावन लिख लेना है और जितना जीरो नीचे हो उतने अंक पर दशमलव लगा देना है। दो जीरो है तो दो दशमलव दो अंक पर जीरो लगाकर जीरो बढ़ा लेंगे तो जीरो दशमलव पाँच सात इसका हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। जैसे कि आप में कोई अलग क्वेश्चन दे दे, जैसे कि एक दो तीन बटे सौ हो, इसको दशमलव बदलना है तो आपको सिंपली एक दो तीन लिखना है और दो जीरो है तो दो अंक दशमलव लगाना है, एक दो, यहाँ पर एक दशमलव दो तीन आंसर हो जाएगा। इस तरह से इन क्वेश्चनों को हल किया जाता है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है कि बिंदु माइनस दो माइनस दो कौन से चतुर्थांश में होगा, ये आपको बताना है। तो आपको बता दूं, जैसे कि ये होता है एक्स अक्ष और ये होता है वाई अक्ष, इसमें जो होता है सभी प्लस प्लस होते हैं प्रथम चतुर्थांश में, दूसरे में होता है प्लस माइनस होता है, तीसरे में होता है माइनस माइनस, इसमें होता है माइनस प्लस माइनस किसमें है तो तृतीय चतुर्थांश में तीनों दोनों संख्याएं क्या होती है माइनस होती है, जो कोटि और दोनों होता है। यहाँ पर देख सकते हैं माइनस दो माइनस दो कौन से में है, तृतीय चतुर्थांश में है, तो ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। उसके बाद कहा है कि 50 डिग्री का पूरक कोण बताइए। पूरक कोण का मतलब होता है ऐसे कोण जिनके दो कोणों का योगफल 90 डिग्री के बराबर हो, उसे कहते हैं पूरक कोण। यदि एक कोण 50 डिग्री हो जाएगा तो दूसरा कोण कितना हो जाएगा, इसमें 90 में से 50 डिग्री माइनस कर देंगे तो कितना आएगा 40 डिग्री, तो दूसरा कोण क्या हो जाएगा 40 डिग्री, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चौथा नंबर क्वेश्चन दिया है कि चौसठ के घाते यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा क्या है, तो अगर आपको इस तरह से क्वेश्चन दे तो आपको कैसे लगाना है, जैसे दे दे कि चौसठ के घाते चौसठ के घाते दो बटे तीन, दो बटे तीन रहे तो कैसे मान निकालेंगे, तो आप सिंपली क्या करेंगे, चौसठ का आप इस तोड़ेंगे स्क्वायर में तो चार चौक सोलह चौक चौसठ, चार के पावर तीन लिखेंगे, यहाँ दो बटे तीन हो जाएगा, तीन तीन कैंसिल हो जाएगा, चार के घाते दो, चार चौके सोलह। इस तरह से इसका उत्तर निकाला जाता है। यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है कि इसकी घात क्या है, इसलिए मैं इसको बता नहीं पा रहा हूँ क्योंकि इसकी घात पता नहीं चल रहा है। उसके बाद पांचवा नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि मूल बिंदु का निर्देशांक कितना होता है। जैसे कि ये हो गई रेखा चित्र, यहाँ पर जो बिंदु होता है इसे कहते हैं मूल बिंदु। यहाँ पर जो निर्देशांक होता है वह जीरो कामा जीरो होता है, तो मूल बिंदु का निर्देशांक जीरो कामा जीरो, तो option number B right answer हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ कि यक्स अक्ष को क्या कहते हैं, यक्स अक्ष के निर्देशांक को क्या कहते हैं, तो जो यक्स कामा वाई होता है तो इसको कहते हैं भुज और इसको कहते हैं कोटि। एक्स अक्ष को कहा जाता है भुज और वाई अक्ष को कहा जाता है कोटि, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद सतवां नंबर क्वेश्चन दिया कि सरल रेखा का कोण कितना होता है। जैसे एक सरल रेखा है तो इस पर कितने डिग्री का कोण बनता है, तो इस पर 180 डिग्री का कोण बनता है, तो ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद दिया है कि यक्स स्क्वायर का गुणांक क्या होगा, जैसे संख्या यक्स स्क्वायर का गुणांक क्या होगा, तो यक्स स्क्वायर स्थान यक्स स्क्वायर है, इसके आगे कोई संख्या नहीं है अर्थात एक है, तो इसका जो गुणांक हो जाएगा कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया है आपके सामने, निम्न में से कौन सी परिमेय संख्या है। परिमेय संख्या वो होती है जिसे p बटे q के रूप में लिखा जा सके। पाई एक परिमेय संख्या नहीं होती, कड़ी में संख्या है तो परिमेय संख्या नहीं होगी, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया कि समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है। तो समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र होता है कड़ी में तीन बटे चार भुजा स्क्वायर, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया कि ऋजु कोण का मान ज्ञात कीजिए। तो ऋजु कोण का मान होता है 180 डिग्री के बराबर। जब कोण 180 डिग्री के बराबर होते हैं उसे सरल रेखा कोण या ऋजु कोण के नाम से जाना जाता है। उसके बाद यहाँ x माइनस वाई का होल क्यूब, इसका होल क्यूब आप तोड़ेंगे तो हो जाएगा x cube minus y cube minus three x y कोष्टक में x माइनस वाई, इसका ही हो जाएगा, यहाँ पर ये लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पर दिया है x plus y x square plus minus x y plus y square, इसका हो जाएगा यक्स माइनस वाई, क्या हो जाएगा x cube minus y cube, इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद दिया है a cube a minus b minus c का होल स्क्वायर, तो इसका आप स्क्वायर तोड़ देंगे तो a square plus b square plus c square minus minus two a b plus two b c minus two c a, ये हो जाएगा आपका उत्तर। सिंपल तरीके से आप लगा लेंगे। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं a square minus b square है तो इसका हो जाएगा एक क्वेश्चन में ए माइनस बी, दूसरे क्वेश्चन में ए प्लस बी, इसका ये हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि x square nine plus b x a b, तो इसका आपको मान ज्ञात करना है। इसका आप कैसे ज्ञात करेंगे, तो सिंपल तरीके से आप ज्ञात कर सकते हैं। इसका भी दिया है कि यक्स स्क्वायर और नाइन ए बी, तो यक्स का आप गुणा कर लेंगे x square plus nine x plus b x plus a b इतना है। इसमें से आप यक्स कॉमन कर लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा क्या, जो कॉमन करके आप निकाल लेंगे इसका उत्तर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं दिया हुआ है y minus x y plus x, इसका हो जाएगा y square minus x square, ये आपका आंसर हो जाएगा सिंपल तरीके से। उसके बाद कहा कि यक्स माइनस सात का शून्य क्या होगा, तो शून्य पूछे तो यक्स माइनस सात बराबर जीरो कर लेंगे तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा सात, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा सात हो जाएगा। उसके बाद कहा कि त्रिभुज का अर्ध परिमाप का सूत्र होता है यस बराबर a plus b plus c upon two होता है, ये आप सिंपल तरीके से लिख लेंगे। उसके बाद कहा कि रेखीय बहुपद की घात क्या होती है, तो रेखीय बहुपद की घात आप निकाल सकते हैं, एक होती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि यक्स प्लस वाई के काते तीन, इसका मान ज्ञात करना है तो हो जाएगा x cube plus y cube plus three x y कोष्टक में एक्स प्लस वाई, ये हो जाएगा आपका सूत्र। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया कि समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र ज्ञात कीजिए, तो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटा दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई। क्या होता है? आधार गुणे ऊंचाई हो जाएगा आपका सिंपल तरीके से। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि आयत का परिमाप ज्ञात कीजिए। तो आयत का परिमाप होता है टू कोष्टक में एल इंटू बी, क्या होता है? एल प्लस बी, टू कोष्टक में एल प्लस बी हो जाएगा। उसके बाद कहा कि निर्देशांक तीन कामा चार में भुज का मान ज्ञात, इसे भुज कहते हैं, इसके कोटि कहते हैं, भुज का मान हो जाएगा तीन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया कि निर्देशांक में पाँच कामा छः का कोटि, कोटि का मान हो जाएगा छः, सिंपल तरीके से। उसके बाद यहाँ कहा कि मूल बिंदु किसे कहते हैं, तो मूल बिंदु का निर्देशांक जीरो कामा जीरो होता है, जहाँ पर यक्स अक्ष और वाई अक्ष का मिलान बिंदु होता है उसी को मूल बिंदु कहा जाता है। उसके बाद कहा कि क्षैतिज रेखा को कौन सा अक्ष कहते हैं, क्षैतिज रेखा इसको कहते हैं क्षैतिज रेखा, इसको कहते हैं ऊर्ध्वाधर रेखा। क्षैतिज रेखा को एक्स अक्ष कहते हैं, ऊर्ध्वाधर रेखा को वाई अक्ष कहते हैं। कौन सा अक्ष कहते हैं? एक्स अक्ष कहा जाता है। उसके बाद अगले भाग से आपका क्वेश्चन दिया कि निम्नलिखित को आरोही क्रम में आपको निर्देशित करना है। आंकड़ा जो दिया है ये आंकड़ों को आपको आरोही क्रम में लिखकर आपको यक्स का मान ज्ञात करना है। आरोही क्रम का मतलब बढ़ते क्रम में, तो सबसे छोटा, सबसे छोटी संख्या, उसके बाद बड़ी, उसके बाद बड़ी, इन सभी संख्याओं को जोड़कर उस संख्या से भाग करके उसके बराबर आप लिखकर उसका मान भी निकाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको के का मान ज्ञात करना है, के का मान क्या होगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं के का मान ज्ञात करिए, एक्स बराबर इतना, वाई बराबर इतना, टू एक्स प्लस वाई, तो एक्स वाई इसमें मान पुट करेंगे, एक्स का मान दो है, दो यहाँ पर रखेंगे, दो दूने चार हो जाएगा, वाई का मान एक है, तीन रखेंगे, तीन हो जाएगा, बराबर के, तो चार तीन कितना हो जाएगा सात, उसका उत्तर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ आपको बताना है कि बताइए कि हलों में से कौन कौन सा समीकरण एक्स माइनस टू वाई को हल है और कौन सा हल नहीं है। तो आप इसमें जीरो पुट करेंगे, जब एक्स का मान जीरो पुट करेंगे जीरो हो जाएगा, माइनस दो, वाई का मान दो पुट करेंगे दो बराबर चार, तो माइनस चार बराबर माइनस चार, तो ये हल नहीं है। इसको पुट करेंगे तो ये हो जाएगा वन माइनस टू बराबर चार, तो ये भी हल नहीं है, आप दोनों में से कोई भी इसका हल नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया कि यदि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हो तो दर्शाइए कि वह एक आयत है। तो कहा है कि एक समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हो तो आपको आयत दर्शाना है, इसको प्रूव करना है। उसके बाद यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि दर्शाइए कि समकोण त्रिभुज का कर्ण सबसे बड़ी लंबी भुजा होती है। समकोण त्रिभुज है, इसको आपको बताना है कि यह सबसे बड़ी भुजा होती है, इसको भी प्रूव करना है। उसके बाद इस आकृति में x plus Y बराबर दिया W plus Z A O B का मान ज्ञात करना है। तो ये भी बड़ी सिंपल क्वेश्चन है। तो इन इन सभी कोणों का योगफल कितना हो जाएगा, 360 डिग्री के बराबर हो जाएगा। ज्ञात करना है ए ओ बी, यानी इस कोण का मान ज्ञात करना है, यानी एक्स प्लस वाई का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि दोनों को अगर हम जोड़ेंगे x plus y plus W plus Z बराबर 360 डिग्री और एक्स प्लस वाई बराबर डब्लू प्लस जेड है, तो इसके स्थान पर हम एक्स प्लस वाई रख सकते हैं। तो x plus y plus x plus y बराबर 360 डिग्री, तो एक्स एक्स टू एक्स हो जाएगा, वाई वाई टू वाई हो जाएगा बराबर 360 डिग्री। तो टू को कॉमन कर लेंगे तो एक्स प्लस वाई बराबर हो जाएगा 360 डिग्री। अब इसको कटा देंगे तो सिंपली एक्स प्लस वाई बराबर कितना डिग्री आ जाएगा, 180 डिग्री। तो यही आपका मान पूछा है ए ओ बी का मान, ए ओ बी का मान है ए एक्स प्लस वाई, तो इसका उत्तर हो जाएगा 180 डिग्री। तो ए ओ बी का मान कितना डिग्री हो जाएगा, 180 डिग्री आपका उत्तर आ जाएगा सिंपल तरीके से। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि एक टीम में फुटबॉल में 10 मैच खेले गए, तो यहाँ पर गोल की संख्या दिया गया है, इसके माध्यम बहुलक और ये सभी ज्ञात कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं अगला क्वेश्चन दिया कि निम्न में से मापों की रचना करना है, आपको तीस डिग्री का कोण बनाना है। आप चांदा की या गोला प्रकार की सहायता से कोण बना सकते हैं। तीस डिग्री का कोण आपको बनाना है, साढ़े बाईस डिग्री का, पंद्रह डिग्री का और नब्बे डिग्री का कोण बनाना है। अगर आपको कोण बनाना नहीं आता है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर देख सकते हैं कोण कैसे बनाया जाता है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन दिया है कि एक समबाहु त्रिभुज का परिमाप तीस सेमी है और प्रत्येक भुजा कितना है, बारह सेमी है, लंबाई की है, तो उसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। समबाहु त्रिभुज का आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है, उसकी ऊंचाई ज्ञात करके। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि यहाँ पर ये संख्या दिया है, भाग देने पर शेषफल क्या आ जाएगा, एक्स प्लस वन दिया है, तो एक्स प्लस वन से आप क्या करेंगे, बराबर जीरो रख लेंगे तो एक्स बराबर आ जाएगा माइनस वन। तो यहाँ पर आप माइनस वन पुट करेंगे तो यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा, प्लस तीन हो जाएगा, माइनस तीन हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, तीन तीन वन वन कैंसिल हो जाएगा, तो शेषफल कितना आ जाएगा, शून्य आ जाएगा। इस तरह से आप इसको भी हल कर सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया कि दो चर वाले रैखिक समीकरण का उल्लेख कीजिए, यानी आरेख खींचिए, इसका आप आरेख खींचकर इसको भी हल कर लेंगे। तो इन सभी क्वेश्चनों को आप जो जो मैंने बताया उसको हल कर लेंगे और जो नहीं बताया इसको सिद्ध करना हो आप भी सिद्ध कर लेंगे अपने बुक से, जो काफ़ी सरल क्वेश्चन यहाँ पर दिए हैं, क्योंकि कक्षा नौ का जो मैथ का पेपर होता है काफ़ी सरल होता है। इन सभी क्वेश्चनों को आप बड़ी आसान तरीके से हल कर सकते हैं। I hope friend आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।